नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो route mobile limited share कई दिनों से एक ट्रायंगल पैटर्न में ही ट्रेड कर रहा था। और दोस्तों, जब यह शेयर इस जोन में ट्रेड कर रहा था तभी मैंने कहा था कि अगर इस शेयर का यहाँ पर ब्रेकआउट होता है तो हम इस शेयर में खरीदारी कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपने इस शेयर को इस प्राइस पे भी खरीदा रहता तो अगर हम यहाँ पर आज का हाई प्राइस देखें तो हमें दिखता है कि सिर्फ दो दिनों में इस शेयर में दस प्रतिशत के रिटर्न्स कमा के दिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम करने वाले इस शेयर का technical analysis और देखेंगे कि क्या इस शेयर में यहाँ से और अच्छी तेज़ी आ सकती है या फिर हमें थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिलेगा। क्या अभी इस शेयर को खरीदने का सही मौका है या फिर अभी हमें इस शेयर को बेच देना चाहिए। और अंत में हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर सबसे पहले बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो 1659 रुपीस का लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि पहले इस शेयर ने इस जोन में इधर सपोर्ट लिया था, उसके बाद इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया। तो अगर अभी कोई भी गिरावट आती है तो ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट ले सकता है। अगर बात आती है शेयर में रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो कि 1780 रुपीस का लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, क्योंकि पहले भी एक बार इस शेयर ने इधर रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद इस जोन में और आज के ट्रेडिंग सेशन में भी। तो दोस्तों, अगर ये शेयर इस जोन के ऊपर चला जाता है तो इस शेयर में यहाँ से और धमाकेदार तेज़ी आने की संभावना रहेगी। आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगाऊंगा। जो पहला इंडिकेटर है वो है MACD और दूसरा इंडिकेटर है RSI। तो दोस्तों, अगर बात आती है इस शेयर में MACD की, तो MACD में अभी दो दिनों से पॉजिटिव हिस्टोग्राम जनरेट होना शुरू हो गए हैं, पर इनका जो साइज़ है वो बहुत छोटा है। अगर बात आती है RSI की, तो RSI में हमें एक अच्छी उछाल देखने को मिली है और RSI हमें बाय का सिग्नल दे रहा है। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में कब खरीदारी करूंगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। तो दोस्तों, अगर बात आती है शेयर में खरीदारी की, तो अगर ये शेयर मुझे 1670 रुपीज़ के नज़दीक मिलता है, इस जोन के नज़दीक, तो मैं इस शेयर में एंट्री लूँगा। पर दोस्तों, अगर आपके पास ऑलरेडी कोई होल्डिंग है तो आप इस शेयर को भी होल्ड कर सकते हो। या फिर दोस्तों, अगर इस शेयर में यहाँ से ही तेज़ी आ जाती है और ये शेयर यहाँ से ही अपना 1770 का रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है तो भी मैं इस शेयर में एंट्री लूँगा। अगर आपको अभी खरीदारी करनी है तो स्मॉल क्वांटिटीज़ में कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था। और अभी तो आप ऑलरेडी 10% जितने प्रॉफिट में भी आ गए हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।